हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TKR versus BAR full stats plus info, यानी Trinbago Knight Riders versus Barbados Tridents from the Hero CPL T20 और the carrabian premier league. सबसे पहले आपको दोस्तों बता दूं, अगर आप अभी तक हमारे Telegram चैनल में नहीं जुड़े हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा Telegram चैनल है, आप उस पर जुड़ सकते हैं। किसी भी तरह की टॉस अपडेट वगैरह के लिए, वेदर में कुछ प्रॉब्लम आती है, बारिश होती है, टॉस डिले होता है, तो हर चीज़ का अपडेट आपको यहाँ किया जाता है। कुछ प्रॉब्लेबल मतलब चेंजेस हो जाते हैं, कुछ प्लेयर होते हैं जो खेलते नहीं हैं, तो हर चीज़ यहाँ पे आपको अपडेट करी जाएगी। और साथ में आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ जो आपको स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में हेल्प करेगी। बात करते हैं Brian Lara stadium Tarouba Trinidad. तो आज जो मैच खेले जाएंगे यहाँ पे आखिरी दो मैच है फर्स्ट लेग के। यहाँ पे तीन लेग में मैचेस हो रहे हैं। पहले दस मैचेस यहाँ पे खेले जाने वाले थे ब्रायन लारा पे, अभी थर्ड लेग भी यहीं पे होगी, पर अभी के लिए आज के मैचेस के बाद ये पोर्ट ऑफ स्पेन में मूव कर जाएंगे और वहाँ पे मैचेस होने वाले हैं। अगर हम बात करें तो कल जो एक विकेट यूज़ हुई थी, यानी कि पिच यूज़ हुई थी, एकदम फ्रेश विकेट थी। पहले तीन दिन एक पिच पे मैच हुए थे, कल के दिन दूसरे पिच पे, लेकिन वो भी आपने देखा थोड़ी स्लो हो गई थी सेकंड वाले मैच में। पर्टिकुलरली मैंने देखा जो नाइट मैचेस होते हैं वो थोड़े लो स्कोरिंग जा रहे हैं। नाइट मैचेस हमारे हिसाब से जो रात को बारह बजे या तीन बजे स्टार्ट हो रहे हैं, तो उन मैचेस की बात करूँ। अगर आप देखोगे खुद ही ट्रेंड इवन वाले मैचेस यानी कि नंबर टू फोर देखना है, ये सब लो स्कोरिंग मैचेस हो रहे हैं एज कंपेरिजन टू ऑड वाले मैचेस, ठीक है। तो ये देख के चलो। अगर आप खुद देखोगे कल के दिन क्या हुआ था, तो यहाँ पे पहले मैचेस जो फ्रेश विकेट पे हुए थे यही विकेट आज यूज़ होनी है, तो देख के चलना। सेंट लूसिया ज़ाउक्स ने 172 किए थे आराम से। सेंट किट्स एंड नेविस अच्छा चेस कर रही थी लेकिन हार गई, 162 फॉर 8 पे रह गई थी। और सेंट लूसिया ज़ाउक्स ने दस, दस रन से मैच जीत लिया था। विकेटें 14 गिरी थी, जिसमें 7 फास्ट को मिली थी, 6 स्पिन को और एक रन आउट, तो ऑलमोस्ट बराबर फास्ट और स्पिन को विकेट्स मिल गई थी। फिर मैच एट हुआ, ये जो था ना फर्स्ट टाइम 170 स्कोर हुआ था और पावर प्ले में हाईएस्ट स्कोर बना था इस वाले मैच में अभी तक का। सेंट लूसिया ज़ाउक्स और सेंट किट्स नेविस दोनों अच्छा खेली थी। और अगर आप देखोगे इतने रन किसी भी मैच में नहीं बने थे पहले। और यहाँ पे नेक्स्ट मैच में भी यही स्टार्ट हुई थी, गुयाना ने स्टार्ट करा था बहुत अच्छा पावर प्ले में, I think fifty six for zero थे या फिफ्टी सिक्स फॉर वन थे, ऐसा कुछ था, काफ़ी अच्छी स्टार्ट हुई थी। लेकिन उसके बाद भैया जो हुआ, उनके प्लेयर सब आए और इकट्ठे आउट हो गए और काफ़ी हद तक आप कह सकते हो स्पिनर्स का बहुत बड़ा बोलबाला था, चाहे वो मुजीब हो चाहे लमीचने हो, या आप दूसरी साइड से देख सकते हो वहाँ से भी काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन मिला था। क्रिस ग्रीन भी दो विकेटें लेके गए थे, क्रिस ग्रीन के अलावा चंद्रपॉल हेमराज भी एक विकेट लेके गए थे और भी स्पिनर्स ने अच्छा किया था, एशले नेट भी विकेट लेके गए थे। तो गयाना 14 रन से ही मैच जीत गया था, lowest ever defended score in CPL history एक सौ अठारह। इससे पहले भी I think Guyana का ही था 126 या बारबाडोस का था, इन दोनों में से किसी का था, बट इस बार गयाना का है 118 पे इन्होंने डिफेंड कर लिया, which is a commendable feat. तो टोटली डे फोर में देखोगे, ये डे फोर के दो मैचेस हैं, क्या हुआ था, इकतीस विकेटें, फोर्टीन फास्ट को, फिफ्टीन स्पिन को, दो रन आउट। तो स्पिन थोड़ा ऊपर जा रहा है और देख के चलिएगा।
टोटली अगर आप देखोगे 104 विकेटें गई है सीपीएल में 52 फास्ट को 43 स्पिन को और 9 रन आउट हुए हैं। तो यहाँ स्पिनर्स काफ़ी हद तक अच्छा कर रहे हैं, अब फास्ट से ऊपर हल्का हल्का निकल रहे हैं। क्वालिटी स्पिनर्स को अपनी टीम में ज़रूर रखना, ये मेरी सजेशन है। और अगर आप टी, टीम टी के आर की बात करोगे तो इसमें क्वालिटी स्पिनर आपको दिखेंगे भी। एक आपको बहुत तगड़ी प्लेयर बैटल दिखाऊंगा जो कि बहुत मज़ेदार बैटल है, अभी हम उस पर आएंगे। लेकिन जो तीन टाइम चैंपियंस है ट्रिनबैगो नाइट राइडर्स, पूरी सीज़न में फॉर्म तगड़ी पकड़ी है उन्होंने। इस सीज़न में दो में से दो जीते हैं। पिछले सीज़न के बाद लगता है गुस्सा हो गए थे, इस सीज़न काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। लैंडियल सीमंस इनके एक ओपनर हैं जो मुझे लगा था कि परफॉर्मेंस दे सकते हैं, अभी तक उन्होंने दी नहीं है। लेकिन किसने दी है? सुनील नारायण ने, जो कि एक आपके लिए कमेंडेबल कैप्टनसी ऑप्शन है, क्योंकि वो आपको गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों देते हैं। कॉलिन मनरो ने अच्छा किया, seventeen and forty nine not out, Darren Bravo thirty and fourteen. Actually Darren Bravo भी अच्छा खेल रहे हैं, हालांकि आपको बता दूं कि यहाँ पे कायरन पोलार्ड हैं दस और पाँच not out पे, टिम सिफर्ट दो और बल्लेबाजी नहीं आई, नीचे किसी की भी सेकंड इनिंग्स में बल्लेबाजी नहीं आई थी। ओवर देखोगे तो देखो सुनील नारायण ने दोनों मैचेस में चार ओवर किए हैं। पहले मैचेस में I think चार ओवर उन्नीस पे दो, दूसरे मैच में चार ओवर उन्नीस पे तीन। तो इकोनॉमी तो इनकी सेम रही है, राइटिंग पे मत जाना, काफ़ी ख़राब है, बट समझ गए होंगे आप। Dwayne Bravo eight over seventy two for two, इन्होंने भी चार चार ओवर किए थे। सिकंदर रजा दूसरा मैच खेले नहीं, पहले मैच में जब खेले थे एक ही ओवर किया। इनकी जगह खारी प्यारी खेले थे, जिन्होंने काफ़ी ख़राब बॉलिंग करी थी, काफ़ी वेवर्ड लग रहे थे, शायद may be match match practice की कमी थी, काफ़ी लॉकडाउन के बाद खेल रहे हैं, बिल्कुल ही अलग कर रहे थे, नॉर्मली काफ़ी अच्छी करते हैं। फवाद अहमद छः मेडन, माफ़ कीजिएगा छः ओवर एक maiden forty four and one wicket, तीन तीन ओवर किए दोनों मैचेस में। फर्स्ट मैच में तो दो ही बंदे चार ओवर कर सकते थे जो नारायण और ब्रावो ने किए, क्योंकि वो मैच सेवनटीन ओवर का हो गया था बारिश करके। जेडन सील्स है चार over fifty five for three, express मतलब एक्सप्रेस पेस है, अच्छे बॉलर हैं, बीच में स्लोअर वंस करते हैं, अच्छी खासी डाल लेते हैं medium pace. Ali Khan actually ज़्यादा एक्सप्रेस पेस है मुझे कहना चाहिए, ओपनिंग करेंगे बॉलिंग से, has been always good good USA के फास्ट बॉलर हैं, ट्रिनबैगो में काफ़ी टाइम से खेल रहे हैं, it's been I think three years की ये खेलते आ रहे हैं लगातार। सिकंदर रजा को मुझे लगता है मौका मिल सकता है, बट अभी के लिए खारी प्यारी का एक प्लेयर बैटल दिखाऊंगा जो कि थोड़ा मुझे लगता है उनको एज they देगा इस मैच में। अगर आपको देखना है कि कौन क्या कर सकता है, किसका रिसेंट फॉर्म सीपीएल से पहले क्या था, ये लिख रखा है, ये रोल लिख रखा है उनका, और साथ ही में उनके पूरी करियर प्रोफाइल है। आप किसी को देखना चाहो कि किसने क्या किया अपने करियर में टी ट्वेंटी में, क्या उनकी फॉर्म रही है, क्या उनका अभी तक रिकॉर्ड रहा है, पूरे मैचेस जो उन्होंने खेले हैं टी ट्वेंटी में, तो आपकी स्क्रीन पे आप आराम से देख सकते हो। यहाँ पे अगर हम सीज़न 2019 की बात करें तो इसमें लैंडियल सिमंस ही टॉप स्कोरर रहे थे। इस बार ख़राब शुरुआत हुई है, लेकिन इस मैच में कोशिश करेंगे अच्छा करने की। पोलार्ड मनरो हमेशा नेम्स आपको दिखेंगे टॉप स्कोर्स में। डेरन ब्रावो एक one twenty eight, Sunil Narine one seventeen और ऑलरेडी हंड्रेड प्लस इस सीज़न दो मैचेस में कर चुके हैं, तो नारायण कमेंडेबल फॉर्म में है। फवाद अहमद की बात करोगे तो उन्होंने दस मैच में चौंतीस ओवर करके दस विकेटें ली थी। खारी प्यारी ने बारह ओवर बारह मैचेस में दस विकेटें, अली खान ने दस विकेटें, सुनील नारायण ने सात विकेटें एंड पोलार्ड ने छः विकेटें। अगर आप देखो इन दोनों चीज़ों को देखते हुए आप मेरे हिसाब से शायद कहोगे कि अली खान खारी प्यारी में चूज़ करना मुश्किल हो जाता है। पिच को देखते हुए मैं खारी प्यारी के साथ जाना चाहता हूँ, लेकिन अली खान जैसा फॉर्म कर रहे हैं वो ज़्यादा विकेटें ले रहे हैं, तो ये हमें देख के चलना है।
बारबाडोस की अगर बात करोगे, ये दो में से एक मैच जीते हैं, एक मैच हारे भी हैं। और जो ये हारे थे मैच वो बारिश की वजह से हार गए थे काफ़ी हद तक आप कह सकते हो। अभी मतलब पाँच ओवर में इनको डिफेंड करने को मिला था around forty six which is difficult. Probable eleven में आपको देखेंगे जॉनसन चार्ल्स जो कि लास्ट सेशन टच में लगे, मतलब ऐसे लग रहा था कि अगर ये पावर प्ले में ही इतने रन कर जाएंगे, अगर खड़ते आराम से हंड्रेड भी कर देते, बट ये था कि खड़ना तो था उसके लिए। वन शॉट टू मैनी और ये कैच दे बैठे थे डेरन सैमी को I think. और शाई होप हैं जिनसे मुझे बहुत होप है, लेकिन उतना परफॉर्मेंस दे नहीं पा रहे, टी ट्वेंटी में स्ट्रगल कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है टू मच करने की कोशिश कर रहे हैं। नेचुरल गेम अगर अपना खेलें तो काफ़ी अच्छा कर सकते हैं मेरे हिसाब से। कोरी एंडरसन जो गंदा आउट हुआ था, मैंने देखा नहीं ऐसा आउट, फुल टॉस पे भैया कैच दे दिया था इतना गंदा सा अपने ही भाई को, यानी इनके नॉर्दर्न नाइट से जो आप कह सकते हो टीममेट है स्कॉट कुगिलियन को, और ज़ीरो और दो रन किए इन्होंने दो मैचेस में अभी तक। काइल मेयर सैंतीस और सोलह अच्छे खेले हैं। Jason Holder has been the best batsman जो भी मैंने इनके लिए देखे हैं, दोनों मैचेस में कंसिस्टेंट रहे हैं और ऐसा लगा था कि अच्छा स्कोर करेंगे दोनों में, लेकिन मिडल में आउट हो जाते हैं। Jonathan Carter zero and five, extremely good fielder Jonathan Carter. Raymon Reifer two one, Mitchell Santner twenty and eight not out, Ashley Nurse four and sixteen not out. Rashid Khan को बल्लेबाजी नहीं मिली, वॉल्श को बल्लेबाजी नहीं मिली। वॉल्श ना कई बार ऊपर भी आ जाते हैं। रशीद खान को आपने सिक्स डाउन सेवन डाउन करते देखा है एडिलेड स्ट्राइकर्स के लिए बीबीएल में, तो you know कि इनका बैटिंग डेप्थ कितना ज़्यादा है। रशीद खान जिस लाइनअप में नंबर दस पे आ रहा हो, वॉल्श ग्यारह पे आ रहे हो, तो एक एक बंदा कैपेबल है इनका बल्लेबाजी से, कोई प्रॉपर टेल एंडर नहीं है इनके पास। बॉलिंग सेक्शन में काइल मेयर्स दो ओवर तेईस पे जीरो, पहले मैच में ही बॉलिंग मिली थी। जेसन होल्डर पाँच ओवर चौंतीस पे जीरो, रशीद खान छः over fifty one for four, या चौबीस नहीं है ये, माफ़ कर देना मुझे, twenty fifty one for four है। रेमन रिफर एक विकेट लिया, एशली नर्स ने एक ओवर करके जीरो विकेट लिया है। मिचेल सैंटनर फर्स्ट मैच में हीरो रहे थे, चार ओवर अठारह पे दो, और हेडन वॉल्श दो ओवर सोलह पे जीरो। इनके सेकंड मैच में आपको ओवर इसलिए नहीं देख रहे क्योंकि इनको बॉलिंग पाँच ओवर की मिली थी बस, जिसमें वन पॉइंट वन ओवर डाले थे रेमन रिफर ने, दो ओवर रशीद खान ने और एक ओवर होल्डर ने, तो वो मैंने ऐड कर दिया है, बट इसके अलावा और कुछ है नहीं। प्लेयर रोल्स अगर आप देखना चाहें आप देख सकते हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनकी लॉकडाउन कह रहा हूँ, इससे पहले देखना चाहें रिसेंट इनके जो मैचेस हुए हैं तो वो देख सकते हो टी ट्वेंटी में। बारबाडोस ट्राइडेंट्स का हर एक प्लेयर का टी ट्वेंटी स्टैट्स आपके सामने है। अगर आपको किसी का देखना है, फॉर एग्जांपल आप एक प्लेयर देखते हो नया खेलता हुआ जहांगीर, पाकिस्तान का ये प्लेयर है, छः मैच में सेवेंटी थ्री रन किए हैं इसने फोर्टीन की एवरेज से और केवल एक विकेट लिया, हालांकि बॉलिंग करी है बट विकेट एक ही मिली है। तो ये थोड़ा आपको स्टैट्स का बताया, आप आराम से देख सकते हो। अभी जैसे जैसे नया टूर्नामेंट आएगा तो और स्टैट्स बताने वाला हूँ आपको। इसमें मेरे हिसाब से ये इनफ है। आप कह, मेरे को काफ़ी लोग कह रहे थे पिच का थोड़ा और बताओ कि इस पिच पे क्या रिकॉर्ड रहा है सबका, तो इस वाली पिच पे केवल आठ मैच हुए हैं इससे पहले और इस सीज़न से पहले, और नौ मैच तो यही हो गए हैं, हमें आठ मैच इस सीज़न देखने को मिल गए हैं। तो केवल इस सीज़न पे कॉन्सेंट्रेट करो। पहले वाले में भी थोड़ा यही रहा था कि स्पिनर डोमिनेंट रहता है और वैसा ही कुछ आपको देखने को मिल रहा है। लास्ट सीजन भी इनके लिए जॉनसन चार्ल्स टॉप स्कोरर रहे थे, टूर्नामेंट में भी काफ़ी अच्छे रहे थे एंड फोर्स फोर्टी फाइव किए थे। Jonathan Carter two eighty, Brooks one sixty five, Raymon Reifer एक सौ आठ, हेडन वॉल्श ने बाईस बाईस विकेट ली थी, टॉप विकेट टेकर रहे थे। Raymon Reifer was extremely express मतलब इंप्रेसिव।
हमेशा मैं इनको आपको कहता हूँ ट्राई करना, आज भी कहूँगा Raymon Reifer is a good player. Last time बारिश ने रोक दिया फिर भी एक विकेट ले गए थे, but he is a good genuine bowler. Jason Holder 14 wickets, Ashley Nurse 4 wickets only. Player battles में जो मुझे सबसे इंटरेस्टिंग लगी, सबसे पहले हम चलते हैं Khary Pierre to Johnson Charles. Opening bowler अगर TKR के लिए खेलेगा तो खारी प्यारी करेगा और जॉनसन चार्ल्स भी कर सकता है ओपनिंग, ऑफकोर्स करेगा ही, लेकिन खारी प्यारी को इसके सामने लाया जा सकता है कंसिडरिंग इसने इसको 5.1 ओवर डाले हैं, जिसमें केवल 12 रन देकर 3 बार आउट किया है जॉनसन चार्ल्स को 31 बॉल्स में। 21 डॉट्स रही हैं और एक भी चौका छक्का नहीं लगा। इससे आपको क्या समझ आता है, 8 तो सिंगल हैं या 2 डबल हैं, ठीक है, जो जॉनसन चार्ल्स ने इनको किए हैं, यानी कि बाउंड्री तक नहीं लगा पाए। टाइम्स can change, changes हो सकते हैं, but this has been history जो मैं आपको दिखाना चाहता था। जेसन होल्डर ने लैंडल सिमंस को 2 बार आउट किया है, हेडन वॉल्श ने डैरन ब्रावो को 2 बार आउट किया है, सुनील नारायण ने जॉनसन चार्ल्स को 2 बार आउट किया है। तो चार्ल्स को दोनों स्पिनर से थोड़ा खतरा रहेगा, चाहे वो खारी प्यारी हो चाहे सुनील नारायण। सुनील नारायण ने जोनाथन कार्टर को भी 3 बार आउट किया है, हालांकि कार्टर का स्ट्राइक रेट बिल्कुल ही इनको कम रहा है, 46 बॉल्स में ओनली 24 रन। डीजे ब्रावो ने होल्डर को आउट किया, ब्रावो ने चार्ल्स को किया है, तो चार्ल्स को हर तरफ से थोड़ा खतरा लग रहा है, बट चार्ल्स जिस फॉर्म में है लगे पिछले मैच में, उनको छोड़ना मुश्किल है। Holder to Darren Bravo 41 balls में 2 विकेट्स इनको भी आउट किया है। जब आप विकेट कीपिंग सेक्शन में आएंगे आपको 3 विकेट कीपर खेलते दिखेंगे, Johnson Charles, Shai Hope and Tim Seifert. इनमें अगर आप मुझे पूछोगे सबसे अच्छा बैट्समैन कौन है t20 के हिसाब से, तो जॉनसन चार्ल्स का कल लास्ट मैच का जो फॉर्म था, he played really good innings, और साथ ही में मतलब क्विक फायर 35 था, बट अच्छे प्लेयर हैं। साथ ही में लास्ट सीजन के हाईएस्ट टॉप स्कोरर अपनी टीम से, second highest top scorer tournament में I think with highest number of fours, तो ये देखने वाली बात है। नहीं, सेकंड हाईएस्ट स्कोरर नहीं थे, लेकिन हाईएस्ट नंबर ऑफ फोर्स ज़रूर थे। तो he is a good player Johnson Charles, अपने दिन पे काफ़ी अच्छा आपको करता दिख सकता है। तो यहाँ से जॉनसन चार्ल्स आपके लिए अच्छी ऑप्शन है, but I am going with Shai Hope. Why am I going with Shai Hope? इसका मेरे पास एक रीज़न है, मेरे पास हाफ क्रेडिट कम पड़ेगा जब मैं अपनी टीम सेव करूँगा, वो हाफ क्रेडिट मेरे शाई होप बचवाएगा, प्लस मुझे विकेट कीपिंग दे रहा है। मान लो कि चार्ल्स ने 30 रन कर दिए, होप ने 40 रन कर दिए और एक स्टंप कर दिया, तो यहाँ होप ऑलमोस्ट चालीस तो नहीं, चलो जॉनसन चार्ल्स ने 40 कर दिए, होप ने 30 कर दिया और एक स्टंप कर दिया, तो वो एक स्टंप इनके 10 रन भी कवर कर लेता है। तो ये होप का एडवांटेज है मुझे थोड़ा, और कोई मेरे पास रीज़न नहीं है। एंड होप कोई ऐसा प्लेयर तो है नहीं कि अच्छा कर नहीं सकता, थोड़ा फॉर्म से जूझ रहा है, चाहे वो टेस्ट मैचेस में इंग्लैंड के सामने हो चाहे यहाँ पे हो, बट अगर I think अपनी नेचुरल गेम इनको खेलने का कॉन्फिडेंस दिया जाए बारबाडोस की तरफ से तो काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। टिम सिफर्ट हैं, थोड़ा मिडल ऑर्डर में आ रहे हैं जिस वजह से प्रेफर नहीं करा। इंग्लैंड के मतलब India के सामने अच्छा खेल चुके हैं New Zealand versus India matches में, बट वहाँ पे ऊपर आ जाते थे, यहाँ पे नीचे आ रहे हैं। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पे आपके पास काफ़ी ऑप्शंस है, बट जो मुझे सिंपल और अच्छी लगी कॉलिन मनरो और सिमंस, इनको लेना ही है। You can take Darren Bravo, you can take Corey Anderson. मैं लेना चाहता हूँ कोरी एंडरसन को, जो नंबर 3 पे आएंगे, लेकिन बड़ा ही ख़राब खेल रहे हैं यार। और मैंने देखा है कि कोरी एंडरसन की ना ऐसी चीज़ होती है कि इनको भी मोमेंटम का बहुत वो होता है, क्योंकि मैंने देखा है आईपीएल में भी ये इकट्ठे आए थे, 10-12 मैच फेल हुए थे और लास्ट मैच में 95 मारे थे जब 14 पॉइंट थ्री ओवर में चेस करना था, उस मैच में चल पड़े थे। तो Corey Anderson is a player, जब चलते हैं तो छप्पड़ फाड़ के चलते हैं, बट फॉर द टाइमिंग मुझे लगता है वेस्ट इंडीज़ में इनका चलना हल्का सा मुश्किल लग रहा है, स्पिनर्स को काफ़ी स्ट्रगल कर देंगे मेरे हिसाब से। हालांकि आप चाहें ले सकते हैं, I am just saving my credit by taking Jonathan Carter, always in fielding, हमेशा ये एक रनआउट एक कैच करता ही है, तो इसका हल्का सा एडवांटेज मिल सकता है। फील्डिंग में अच्छा रहता है, बाउंड्रीज पे रहता है, ऐसी फील्डिंग जगह पे रहता है जहाँ सब कुछ हो सकता है, कैचेस ज़्यादा आ सकते हैं। प्लस कैन स्कोर, अभी तक कर नहीं पाए हैं, he has a T twenty century to his name in India in Champions League, तो ये टोटली मग नहीं है, वेस्ट इंडीज़ के लिए भी खेलता आ रहा है ओडीआई की टीम में, तो ही हैज़ सम पोटेंशियल। मैं मानता हूँ कि अभी तक चल नहीं रहा है, बट ऐसा नहीं है कि पोटेंशियल नहीं है। अब यहाँ पे और कोई आपको बता दूँ तो बैट्समैन खेलने का कम चांस है। शमारा ब्रुक्स प्लेस वो कर सकते हो ट्राई, if टियॉन वेबस्टर प्लेस वो भी ट्राई कर सकते हो, बट वो प्रॉब्लम ये है कि इफ़ दे प्ले। ऑलराउंडर यहाँ पे आपको बता दूँ, ऑलराउंडर सेक्शन में आपको काफ़ी अच्छे प्लेयर मिलेंगे। आई थिंक यहाँ पे आपको छः प्लेयर टॉप सिक्स जो खेलते दिखेंगे। I am simply going with Narine, Holder, Bravo and Santner, all the four best allrounders मैंने अपनी टीम में कवर किया। मुझे चारों से उम्मीद है कि चार चार ओवर दे देंगे, तो मेरे अच्छे बॉलर्स कवर हो गए हैं। कैप्टनसी मेरी नारायण को जाएगी, वाइस कैप्टनसी मेरी जाएगी होल्डर या रशीद खान को, ठीक है, ये मेरे पास ऑप्शंस हैं। काइल मेयर्स मेरे पास है, अगर आप लेना चाहे ले सकते हैं। Pollard is always good, but bowling कम कर रहे हैं, जिस वजह से मैं प्रेफर नहीं कर रहा हूँ। Any day he can fire, आपको पता है काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। बॉलिंग सेक्शन में Rashid Khan is a must choice. Rashid Khan को तो छोड़ना मतलब ऐसा है कि अपने खुद के पैर पे कुल्हाड़ी मारना, मतलब मे बी आपको ग्रैंड लीग में रिस्क लेना है तो is a different thing, small league में नहीं छोड़ सकते। बाकी जेडन सेल्स, अली खान, फवाद अहमद, ये तीन ऑप्शन हैं आपके पास। All three will bowl for TKR. Raymon Reifer is a very good option, Ashton Nurse can bat, Hayden Walsh is a good option, Khari Pyari plays is a good option. तो बॉलिंग में तो भैया सबसे ज़्यादा ऑप्शन है। ऑलराउंडर्स में देखने की जरूरत नहीं है, बल्लेबाजी में देखने की ज़्यादा जरूरत नहीं है, may be third batsman, but bowling में ऑप्शंस बहुत है। फॉर द टाइमिंग एट क्रेडिट के अली खान को तो मुझे लेना पड़ ही रहा है टू सेव माई क्रेडिट। अब एट एंड हाफ में डिपेंड्स की क्या होता है, अगर टी के आर पहले बॉलिंग करती है तो Fawad Ahmed is a good choice, but यहाँ पे ना ये प्लेयर रेमन रीफर, इसकी बल्लेबाजी भी आनी है फाइव से सिक्स डाउन पे, साथ में ये चार ओवर भी दे देता है, तीन से चार ओवर। तो Raymon Reifer is a safe choice. Fawad को पता नहीं क्यों सिर्फ तीन तीन करवाए जा रहे हैं, मुझे काफ़ी अच्छे लगे तो मैं उनको ही पिक कर रहा हूँ, बट मेरे लिए हमेशा एक अच्छा चॉइस रहता है रेमन रीफर, जिसे मैं ग्रैंड लीग में सजेस्ट करूँगा। ओनली टेन परसेंट सिलेक्शन, सिर्फ दस परसेंट माने कि बहुत कम है, तो आप ट्राई ज़रूर करें। यहाँ पे टीम प्रीव्यू है, मेरा कैप्टनसी जा रहा है सुनील नारायण को, वाइस कैप्टनसी के लिए मैं रशीद खान और होल्डर में सोच रहा हूँ। मोस्टली अभी तक आप रशीद खान को करके रखिएगा, बाकी आप हमेशा इन मैचेस में अपनी कॉल लें। This is just a small analysis कि आपको कुछ हेल्प हो पाए टीम बनाने में। टी टेन वगैरह में तो समझ आता है कि बहुत हद तक आपको मेरे को बताना रहता है कि यार ये टीम कर सकते हो, because the players are unknown, और मैं काफ़ी रिसर्च करता हूँ, लेकिन इन प्लेयर्स के बारे में कुछ आपको पता है तो आप अपनी भी कॉल ले सकते हो। मेरे पास तो जो कॉल होता है एक्सपर्ट की तरह मैं आपको आके बताने की कोशिश करता हूँ। Telegram पे अगर मैं आपको बताऊँ कि कैसे जुड़ना है तो ये आपको हमारा चैनल दिख रहा है, इसमें आपको नंबर ऑफ पीपल, लोगो, दोनों चीज़ें दिख जाएंगी। छियासी हज़ार सात सौ लोग जुड़ चुके हैं, आप पीछे ना रह जाएं। आना कैसे, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो जल्दी से आ जाइएगा।